हम जानेंगे प्री एंड प्रोबायोटिक्स क्या होते हैं, क्या काम करते हैं, क्या इंपॉर्टेंट है, ये क्या होता है, इसके बारे में पूरी जानकारी। सो वीडियो को देखते रहिए। सो दोस्तों, यहाँ पर अगर बात की जाए प्रोबायोटिक्स की, तो देखो भाई, पहले तो जानते हैं बायोटिक्स की। तो यहाँ पे कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो कि हमारे शरीर में होते हैं। बैक्टीरिया कुछ नुकसान भी पहुँचाते हैं, कुछ फ़ायदा ही पहुँचाते हैं। नुकसान पहुँचाने वाले बैक्टीरिया को हम बोल सकते हैं बैड बैक्टीरिया, और फ़ायदा पहुँचाने वाले बोल सकते हैं गुड बैक्टीरिया। तो जो बैड बैक्टीरिया होते हैं वो बीमारियां लाते हैं, निमोनिया, टाइफॉइड वगैरह वगैरह। और जो गुड बैक्टीरियाज होते हैं दोस्तों, जो कि हमारी आंतों में पाए जाते हैं, ये क्या करते हैं, डाइजेशन में हेल्प करते हैं, या इवन जो बैड बैक्टीरिया है उनसे लड़ते हैं, उनसे फाइट करते हैं, या इवन हमारे बॉडी में विटामिन्स और इनकी प्रोडक्शन को बढ़ाते हैं और जो इम्यूनिटी को इम्प्रूव करते हैं, ये गुड बैक्टीरियाज। तो भाई एक चीज़ तो क्लियर है कि गुड बैक्टीरिया हमारे शरीर के लिए तो फ़ायदेमंद है, लेकिन बैड बैक्टीरिया नहीं है। अब जानते हैं कि प्रोबायोटिक्स क्या है। तो देखो भाई, आपके शरीर के अंदर बैक्टीरियाज तो होते ही हैं, बैड और गुड। तो बैड का काम है बीमारी पहुंचाना और गुड का काम है हमारे शरीर को बैड बैक्टीरिया से बचाना और उसकी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करना। लेकिन जब भी आप बीमार होते हैं बैड बैक्टीरिया के कारण, क्योंकि वो बढ़ जाते हैं, चाहे वो कोई भी बीमारी हो सकती है, तो डॉक्टर आपको देता है एंटीबायोटिक्स। तो एंटीबायोटिक का काम होता है बैक्टीरिया को नष्ट कर देना या उसको किल कर देना या उसकी ग्रोथ को रोक देना। तो होता क्या है कि जो एंटीबायोटिक दवा होती है, चाहे वो कोई भी हो सकता है, एजिथ्रोमाइसिन, ऑफ्लॉक्सिन, सिप्रोफ्लॉक्सिन, व्हाटएवर एनीथिंग एल्स, तो ये क्या होता है, इनको पता नहीं है, उसको तो पता ही नहीं है एंटीबायोटिक को कि भाई कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है, वो एक तरफ से सबको मारता चला जाता। उस चक्कर में बेचारे जो गुड बैक्टीरिया थे, जो हमारे लिए फ़ायदेमंद थे, वो भी नष्ट हो जाते हैं। अब होगा क्या, जब गुड बैक्टीरिया नष्ट हो जाते हैं तो आपके शरीर के अंदर डाइजेशन सिस्टम बिगड़ जाता है। ओवरऑल देखा जाए तो आदमी को डायरिया हो जाता है। तो इस कंडीशन में होगा क्या, तो जो बैड बैक्टीरिया है वो नष्ट नहीं हो पाएंगे, आपकी बॉडी की इम्यूनिटी कम हो जाएगी, आपका पेट खराब रहने लगेगा या इवन गैस बनने लगती है। तो इसलिए कई बार डॉक्टर्स एंटीबायोटिक्स जब चलाते हैं तब प्रोबायोटिक्स देना ज़रूरी समझते हैं। तो ऐसा नहीं है कि हर व्यक्ति को एंटीबायोटिक देंगे तो प्रोबायोटिक देना ज़रूरी है। जो व्यक्तियों को लंबे समय तक एंटीबायोटिक्स चलते हैं, पंद्रह पंद्रह बीस बीस महीने महीने भर जो एंटीबायोटिक खा रहा है, तो उसके शरीर के अंदर प्रोबायोटिक्स की आवश्यकता होती है। या नेचुरली भी कोई व्यक्ति को डायरिया हो जाता है तब भी उसको प्रोबायोटिक दिए जा सकते हैं। पूरी कहानी ये है दोस्तों कि हमारे शरीर में प्रोबायोटिक्स तो होते ही हैं जो हमें फ़ायदा पहुंचाते हैं हमारे फूड को डाइजेस्ट करने में। तो अगर वो नहीं होंगे तो हमें बाहर से लेना होंगे। अब प्रोबायोटिक बाहर से लेने से अच्छा है कि आप अपने घर में ही देखो कि भाई किस फूड के अंदर आपको प्रोबायोटिक मिल जाएंगे। जाहिर सी बात है, दही, अचार, छाछ, चॉकलेट। एक और चीज़ होती है दोस्तों, कैफिर। कैफिर को मैं कभी बाद में बताऊंगा, वो एक रेसिपी है, दूध से ही बनती है, तो उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा प्रोबायोटिक्स पाए जाते हैं। तो जो व्यक्ति इनको लेता रहता है तो उसका पेट हमेशा सही रहता है, उसके अंदर कभी भी प्रोबायोटिक्स की कमी नहीं होती है। सो, लेकिन फिर भी अब कई व्यक्तियों को डायरिया हो गया है और ये चीज़ नहीं ले पा रहा है, तो उनके लिए मार्केट में कैप्सूल फॉर्म में बहुत तरह तरह के प्रोडक्ट आते हैं जिन जो कि प्री एंड प्रोबायोटिक्स के नाम से मिलते हैं। सो, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स, तो यहाँ पे वाइबैक्ट, वाइबैक्ट होता है, गट प्रो होता है, ये प्री एंड प्रोबायोटिक्स होते हैं। और अब आ रही बात प्रीबायोटिक्स क्या होता है, तो देखो भाई आपकी बॉडी के अंदर, आंतों के अंदर ऑलरेडी प्रोबायोटिक्स हैं, जो हो सकते हैं थोड़े कमज़ोर हो गए हों, तो भाई उनको न्यूट्रिशन तो पहुंचाना, उनको फीड करना है, उनको खाना देना है ताकि वो स्ट्रांग हो जाए। प्रोबायोटिक आपके शरीर में ही है लेकिन वो थोड़े कमज़ोर हैं, तो उनको हमको स्ट्रांग बनाना है, तो हम उनको प्रीबायोटिक देंगे। तो प्रीबायोटिक एक प्रकार से प्रोबायोटिक का खाना है, आप ये मान सकते हैं। तो प्रीबायोटिक प्रोबायोटिक को फीड करते हैं, उनको पोषण देते हैं, उनको जो न्यूट्रिशन होता है वो उनको मिलता है। तो प्रीबायोटिक भी ज़रूरी है। और प्रीबायोटिक कहाँ से मिलेगा? अगर आप चाहते हैं भाई हमें घर में मिल जाए, तो अलसी, जो फ्लैक्स सीड होते हैं, अलसी, अलसी इन द सेंस कि जिसमें भी फाइबर फूड होते हैं, फ्रूट्स वगैरह जो भी जिसके अंदर फाइबर होगा, वो आपके बॉडी के अंदर उपस्थित प्रोबायोटिक को नरिश करेगा, उसको हील करेगा, उसको स्ट्रॉन्ग बना देगा। तो भाई अलसी होती है, जो व्यक्ति अलसी खाता रहता है तो वो एक प्रकार से प्रीबायोटिक ले रहा है, तो उसके शरीर के अंदर का प्रोबायोटिक इम्प्रूव होगा, स्ट्रॉन्ग होगा। सो यहाँ पे कोशिश कीजिए आप कि अपने नेचुरल चीज़ों से आपको प्री एंड प्रोबायोटिक्स को लेना है, ना कि आप डायरेक्टली कैप्सूल उठाने चले जाओ। आप फाइबरस फूड खाओ जिसके अंदर फाइब्रिन्स होते हैं, अलसी हो गया, इन चीज़ों को खाओ, फ्रूट्स ले लो। और इसके अलावा प्रोबायोटिक्स तो आप दही सबसे बेस्ट चीज़ होती है दही, जो व्यक्ति दही खाते रहते हैं उनको कभी ये दिक्कत नहीं आएगी। तो कोशिश करो नेचुरली सोर्स पे जाओ, वो अवेलेबल नहीं है तो इमरजेंसी में आप कोई भी टैबलेट ले सकते हो। बाईबैक्ट आता है, गटप्रो आता है वगैरह वगैरह, मार्केट में एक लाख प्रोडक्ट आते हैं, तो आप देख सकते हैं कोई भी। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लें, और सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।